हेलो एवरीवन, मैं हूं अरविंद और आप सभी का मेरे YouTube channel AKS_ACADEMY_FOR_CSE में बहुत बहुत स्वागत है गाइस। तो गाइस हम लोग Mp Gk की सीरीज़ सॉल्व कर रहे थे, जिसमें से हम लोगों ने तीन टॉपिक जो हम लोगों ने कवर कर लिया है, उसमें मध्य प्रदेश की जनजाति, मध्य प्रदेश का गठन जैसे टॉपिक शामिल है। तो गाइस जो लोग भी अभी तक मेरा प्रीवियस वीडियो नहीं देखे तो गाइस प्लीज़ जाके देखिए, या तो उस वीडियो की जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया, तो गाइस प्लीज़ जाके देखिए। तो आज का हम लोगों का टॉपिक है गाइस मध्य प्रदेश की नदियाँ, जो कि एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है, जिससे ये फिक्स है कि चार से पाँच क्वेश्चन आएगा ही आएगा आज के लेक्चर से। तो गाइस एकदम ध्यान से देखना है आपको और वीडियो को लास्ट तक देखना है, ताकि हर एक क्वेश्चन के मैं चार से पाँच अतिरिक्त चीज़ें आपको बताऊंगा, जिससे कि आपके सारे डाउट क्लियर हो सके। तो गाइस चलते चलिए बढ़ते हैं आगे। तो गाइस आगे बढ़ने से पहले जो लोग भी अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो गाइस प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ताकि जो भी मेरा नया वीडियो आएगा उसका लेटेस्ट नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहेगा। तो चलिए गाइस बढ़ते हैं आगे। पहला प्रश्न है, भारत की पांचवी सबसे बड़ी नदी कौन सी है? देखिए गाइस भारत की पांचवी सबसे बड़ी नदी कौन सी है? तो सब पांचवी सबसे बड़ी नदी है आपका नर्मदा। लेकिन फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ कौन है वो भी मैं बता सकता हूँ आपको। गंगा नदी है पहला, गंगा के बाद है गोदावरी। ठीक है गाइस, ये आपको नोट करना है। गंगा के बाद है गोदावरी, गोदावरी के बाद है कृष्णा, और फिर कृष्णा नदी के बाद है यमुना नदी। ठीक है, तो नर्मदा नदी आपकी सब पांचवी सबसे बड़ी नदी है, जिसकी लंबाई कितनी है? नर्मदा नदी की तेरह सौ बारह किलोमीटर। ठीक है गाइस, चलिए बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, नर्मदा का उद्गम स्थल अमरकंटक कौन से जिले में आता है? तो देखिए नर्मदा का जो उद्गम स्थल है अमरकंटक, वह कौन से जिले में आता है? तो वह आता है आपका अनूपपुर जिले में। ठीक है, आपका थर्ड ऑप्शन नंबर थर्ड है वो राइट आंसर हो जाएगा। और देखिए जो अमरकंटक का जो उद्गम है, अमरकंट नर्मदा का जो उद्गम स्थल है अमरकंटक, वह अनूपपुर जिले में है। तो अमरकंटक में नर्मदा कुंड करके एक जगह है, नर्मदा कुंड, नर्मदा कुंड, नर्मदा कुंड करके एक जगह है, वहाँ से वहाँ से क्या है नर्मदा नदी निकलती है, जिसकी ऊंचाई कितनी है? दस सौ अंठावन मीटर ऊंची है। ठीक है, नर्मदा कुंड से निकलती है नर्मदा नदी, जो कि कहाँ पे है? आपके अमरकंटक में। और अमरकंटक जो है वो आपका अनूपपुर जिला में है। और जो नर्मदा कुंड की जो ऊंचाई है वो दस सौ अंठावन मीटर ऊंची है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किन दो नदियों के मिलने से मंधार जलप्रपात का निर्माण होता है? बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है गाइस, एकदम बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। तो देखिए नर्मदा व तवा नदी के मिलने से, नर्मदा व तवा नदी के मिलने से खंडवा जिले में, और मिलती कहाँ पे है तो ये भी पता होना चाहिए, खंडवा, खंडवा जिले में दोनों नदियाँ आपस में मिलती हैं और खंडवा नदी, खंडवा नदी, खंडवा जिले में दोनों नदी आपस में मिलती हैं और जैसे जहाँ पे मिलती हैं वहाँ पे मंधार जल प्रपात का निर्माण होता है गाइस। चलिए ठीक है, समझ में आ गया गाइस कि मंधार जल प्रपात का निर्माण किन दो नदियों के मिलने से होता है, तो नर्मदा और तवा नदी के मिलने से। कहाँ मिलती हैं, तो खंडवा जिले में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, चंबल नदी किसकी सहायक नदी है? One of the most important question. देखिए चंबल नदी, चंबल नदी जो है वो यमुना की सहायक नदी है। चंबल नदी जो है वो यमुना की सहायक नदी है, जिसकी ऊंचाई, देखिए चंबल नदी की अब लंबाई कितनी है, तो 965 किलोमीटर है। ठीक है, चंबल नदी की लंबाई कितनी है, 965 किलोमीटर है। और यूपी के इटावा जिले में, यूपी के इटावा जिले में, यूपी के इटावा जिले में क्या है, यमुना नदी पे जाके मिल जाती है। तो गाइस चंबल नदी की लंबाई कितनी है, 965। और यहाँ पे उद्गम अगर पूछा जाए तो जाना पावा पहाड़ी, जाना लिख लीजिए, लिख लीजिए आप, जाना पावा पहाड़ी नर्मदा। तो गाइस चंबल नदी का जो उद्गम स्थल है वो कौन है, कौन सा स्थल है, तो जाना पावा पहाड़ी। ठीक है, और उसकी लंबाई 965 किलोमीटर। और किस स्थान पे यमुना पे मिलती हैं, तो यूपी राज्य के इटावा जिले में। ठीक है गाइस, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, गांधी सागर बांध कौन सी नदी पर बना हुआ है? तो देखिए गांधी सागर जो बांध है आपका वह चंबल नदी पे बना हुआ है। ठीक है, गांधी सागर बांध आपके चंबल नदी में बना हुआ है। ठीक है, आ, और यदि ये पूछा जाए कि ये बांध जो गांधी सागर बांध है ये कौन से जिले में है, तो कौन से जिले में है, तो मंदसौर, मंदसौर जिले में स्थित है। ठीक है, गांधी सागर बांध कौन से जिले में है, तो मंदसौर जिले में। ठीक है गाइस, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंदिरा सागर बांध कौन सी नदी में बना हुआ है? तो जो इंदिरा सागर जो बांध है वो आपका नर्मदा नदी में बना हुआ है। ठीक है, इंदिरा सागर बांध कौन सी नदी में बना हुआ है, तो नर्मदा नदी पे बना हुआ है। और यदि यही पूछ लिया जाए कि इंदिरा इंदिरा सागर बांध कौन से जिले में है आता है, कौन से जिले के अंतर्गत आता है, तो खंडवा जिले के अंतर्गत आता है। ठीक है, और दूसरी चीज़ इंदिरा सागर बांध की जो नींव रखी थी वो रखी थी उस समय की तत्कालीन प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी जी ने रखा था, मतलब इसके निर्माण की प्रक्रिया को आगे बढ़ाया था। ठीक है गाइस, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरदार सरोवर परियोजना, सरदार सरोवर परियोजना कौन सी नदी में चल रहा है? तो जो सरदार सरोवर परियोजना जो है वह नर्मदा नदी पे चल रहा है। और यदि ये पूछा जाए कि सर, सरदार सरोवर परियोजना जो है वो गुजरात राज्य में है। ठीक है, मतलब गुजरात राज्य के अंतर्गत आता है। आपका जो इंदिरा सागर था वो भी नर्मदा नदी पे बना हुआ था, लेकिन जो इंदिरा सागर था वो आपके मध्य प्रदेश में आता है। इंदिरा सागर जो बांध है वो आपके मध्य प्रदेश में आता है। और यहीं पे सरदार सरोवर जो बांध है, जो परियोजना है, वो गुजरात राज्य में आती है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी दो नदियां पश्चिम की ओर बहती है? तो देखिए गाइस, नर्मदा और ताप्ती, नर्मदा और ताप्ती पूरे भारत की दो ऐसी नदियां हैं, नर्मदा और ताप्ती, जो कि पश्चिम की ओर बहती हैं और खंबात की खाड़ी में जाके गिर जाती हैं। अरब सागर में, अरब सागर में खंबात की खाड़ी में जाके गिर जाती है। बाकी जितनी भी नदियां हैं सब कहाँ पे बहती हैं, जा जाके बहती हैं आपके बंगाल की खाड़ी, वे ऑफ बंगाल में जाके गिर जाती हैं। ये देखिए आपका ये भारत का नक्शा है, ठीक है। फिर मैं आपको एक बार डायग्राम बना के दिखा सकता हूँ, ठीक है। तो देखिए ये ऐसे बहती है नर्मदा और ताप्ती, ठीक है। नर्मदा और ताप्ती, ये आपका ये पूरा अरब सागर वाला रीजन रहता है और यहाँ पे खंबात की खाड़ी है, तो यहाँ पे गिरती है। बाकी जितनी भी नदियाँ हैं ये इधर आके गिरती हैं वे ऑफ बंगाल में। गोदावरी हो गया, कृष्णा हो गया, गंगा हो गया, ब्रह्मपुत्र नदी हो गई, सब की सब आपके वे ऑफ बंगाल मतलब बंगाल की खाड़ी में आके गिरती हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, कर्क रेखा के समांतर मध्य प्रदेश में कौन सी नदी बहती है? तो सिंपल है गाइस, नर्मदा नदी। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है गाइस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, तवा किस नदी की सहायक नदी है? देखिए अभी मैंने बताया था आपका शायद सेकंड या थर्ड क्वेश्चन होगा आपका कि नर्मदा और तवा नदी के मिलने पे मंधार जलप्रपात का निर्माण होता है। तो तवा किसकी सहायक नदी हुई? तो नर्मदा नदी की सहायक नदी हुई, ठीक है गाइस। चलिए, सागर जिले का भालकुंड डैम कौन सी नदी में बना हुआ है? तो जो सागर जिले में जो भालकुंड डैम है वो आपके बीना, वो आपके बीना नदी पे बना हुआ है। One of the most important question है गाइस, बहुत इंपॉर्टेंट है। ये आपके एग्जाम में अभी तक तो पूछा नहीं गया है, लेकिन मे बी आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है गाइस, तो एकदम इसको ध्यान से देखना है, ठीक है। देखिए चूलिया जलप्रपात कौन सी नदी में स्थित है? चूलिया जलप्रपात जो है वो आपका चंबल नदी पे स्थित है। और ये जो चूलिया जलप्रपात है ये आपके राजस्थान के अंतर्गत आता है। और ये यदि ये जिला पूछा जाए तो कोटा जिला, राजस्थान का कोटा जिला, ठीक है जी, ठीक है गाइस। चूलिया जलप्रपात जो है वो आपका चंबल नदी पे बना हुआ है, कोटा जिले में, राजस्थान राज्य के अंतर्गत आता है, ठीक है। देखिए लोकेशन भी आपको पता होना चाहिए, कई बार क्या होता है लोकेशन पूछ लेता है कि चूलिया जलप्रपात कौन से जिले में आता है, कौन से राज्य में आता है। तो पता एक चीज़ एक चीज़ आप पढ़ रहे हैं तो उसके चारों तरफ की सारी चीज़ें आपको पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है गाइस। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्षिप्रा नदी का उद्गम स्थल है। क्षिप्रा नदी का उद्गम स्थल कौन सा है ये पूछा गया है गाइस। तो जो क्षिप्रा नदी का जो उद्गम है वो आपका काकरी बर्डी पहाड़ी, इंदौर, ठीक है गाइस। इंदौर में काकरी बर्डी पहाड़ी है, वहाँ से क्षिप्रा नदी निकलती है। और दूसरा चीज़ गाइस, जो आपका उज्जैन महाकालेश्वर जो है वो क्षिप्रा नदी के तट पर ही बसा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको क्षिप्रा नदी का उद्गम पता होना चाहिए, इंदौर के काकरी बर्डी पहाड़ी से निकलती है। और दूसरा मध्य प्रदेश का जो मध्य प्रदेश में जो आपका उज्जैन है, उज्जैन का महाकालेश्वर मंदिर क्षिप्रा नदी के तट पर ही बसा हुआ है। ठीक है गाइस, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोन नदी का उद्गम स्थल कौन सा है? तो जो सोन नदी का जो उद्गम स्थल है वो अमरकंटक है। देखिए अमरकंटक से तीन नदियां निकलती हैं, एक सोन हो गया, एक नर्मदा हो गया और एक आपका महानदी। ठीक है तो आपको पता चल गया जो सोन नदी का उद्गम स्थल है कौन सा है, अमरकंटक है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, उज्जैन का महाकालेश्वर मंदिर कौन सी नदी के तट पर स्थित है? गाइस मैं थर्टीन नंबर क्वेश्चन शायद सॉल्व में बताया भी था आपको। देखिए जो उज्जैन का महाकालेश्वर मंदिर है ना, वो क्षिप्रा नदी के तट पर ही बसा हुआ है। ठीक है, तो आपका उज्जैन का महाकालेश्वर मंदिर कौन सी नदी के तट पर बसा हुआ है? तो क्षिप्रा नदी के तट पर बसा हुआ है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट, ये ये एग्जाम में ये समझ लीजिए कि एग्जाम में रखा हुआ प्रश्न है, सिंचाई जलप्रपात कौन सी नदी पे बना हुआ है? देखिए इससे मैं तीन से चार फैक्ट बताऊंगा आपको, तीन से चार फैक्ट को ही को ध्यान में भी रखना है। देखिए जो सिंचाई जलप्रपात है वो आपका पहला चीज़ तो आपका बीहर नदी में बना हुआ है। दूसरा मध्य प्रदेश का सबसे ऊंचा जलप्रपात है, मध्य प्रदेश का सबसे ऊंचा जलप्रपात है जिसकी ऊंचाई 130 मीटर है, 130 मीटर है इसकी ऊंचाई। मध्य प्रदेश का सबसे ऊंचा जलप्रपात है और रीवा जिले में आता है, रीवा जिला, रीवा जिले में आता है, बीहर नदी पे बना हुआ है। मध्य प्रदेश का सबसे ऊंचा जलप्रपात है, ऊंचाई 130 मीटर। ठीक है गाइस, चलिए इतनी चीज़ें आपको ध्यान में रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, ताप्ती नदी का उद्गम स्थल मध्य प्रदेश के किस जिले में है? तो जो ताप्ती नदी का जो उद्गम है वह बैतूल के मुल्ताई गांव, जो ताप्ती नदी है बैतूल के मुल्ताई गांव से निकलती है। तो गाइज आपका कई बार मूल बैतूल ना दे के मुल्ताई भी लिख सकता है, तो इसलिए आपको पता होना चाहिए। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, दर्दी जलप्रपात कौन सी नदी पर बना हुआ है? जो आपका दर्दी जलप्रपात है वो आपका नर्मदा नदी पे बना हुआ है। और यदि यही पूछा जाए कि कौन, अगर इसका लोकेशन दे दिया है कौन से ज़िले में है, तो आपका खंडवा ज़िले में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? तो बे, बेतवा, देखिए निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? बेतवा 480 किलोमीटर, नर्मदा 1312 किलोमीटर, सोन 780 किलोमीटर। ये जो तीनों ऑप्शन है ये आपके तीनों ऑप्शन सही है। ठीक है, तो आपका जो ऑप्शन हो जाएगा वो आपका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। इसको आपको ध्यान में रखना है। कई बार सिंगल दे देता है, बेतवा की लंबाई कितनी है, आपको ऑप्शन में चार ऑप्शन दे देगा, तो आपको पता होगा तो आप सही टिक कर जाएंगे। बेतवा 480 किलोमीटर, नर्मदा 1312 किलोमीटर, सोन नदी 780 किलोमीटर। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, वेनगंगा नदी का प्रवाह किस ओर है? देखिए वेनगंगा नदी जो है वो आपके दक्षिण की ओर बहती है और महाराष्ट्र में एंटर करती है और वर्धा में, वर्धा वर्धा, महाराष्ट्र के वर्धा में जाके आपके वर्धा महाराष्ट्र में वर्धा में जाके वर्धा नदी से जाके मिल जाती है। ठीक है, तो वेनगंगा का जो प्रवाह है वो दक्षिण की ओर है। ठीक है, और एक चीज़ मैं आपको बताना शायद भूल गया, जो आपका ओमकालेश्वर है और महा ओमकालेश्वर और महेश्वर, ठीक है, ओमकारेश्वर व महेश्वर, ठीक है, ओमकारेश्वर व महेश्वर दोनों नर्मदा नदी के तट पर स्थित हैं। गाइज ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ओमकारेश्वर और महेश्वर आपके नर्मदा नदी के तट पर ही स्थित हैं। ठीक है गाइज, तो गाइज ये रहा हम लोग का आज का वीडियो। तो गाइज वीडियो कैसे लगी गाइज प्लीज़ कमेंट करके बताना। और गाइज जो लोग भी मेरे चैनल में पहली बार जुड़े हुए हैं या तो पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो गाइज उन सभी से रिक्वेस्ट है गाइज प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और उसके बाद जो बेल आइकन है उसको प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी जो भी नई वीडियो आएगी उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहेगा। और गाइज वीडियो पसंद आए तो गाइज प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए good bye, thank you. Guys comment करके जरूर बताइएगा वीडियो कैसे लगी।